आप सभी का स्वागत है। मैं Vivek Maheshwari, motivational speaker and life coach. आज आपसे दो क्वेश्चन करने आया हूं और यदि इन दो क्वेश्चन का आंसर आपने दिल से दिया तो तो आप अपनी जिंदगी में बहुत बड़ा परिवर्तन लाने वाले हैं। लेकिन सोच समझ कर दिया, बहुत दिमाग लगा कर दिया, तो शायद आप उन्हीं जैसे होने वाले हैं जैसे कि सारे के सारे लोग जिंदगी जी रहे हैं। इसलिए इन क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से सुनना है और ध्यान से सुनने के बाद दिमाग से उत्तर नहीं देना है, दिल से देना है। जैसा आप दिल में सोचते हैं वैसा ही आप बनते हैं। दिमाग में आप क्या सोचते हैं वैसा आप नहीं बनते हैं, जैसा कि दिल में आप सोचते हैं वैसा ही आप बनते हैं। और ये दो क्वेश्चन जो मैं आपसे पूछने वाला हूं, अपने से आपको डेली पूछना है। और आपको ही नहीं, इन दो क्वेश्चन को आपको भी डेली पूछना है और मुझे भी डेली पूछना है। सुबह उठना है तो इन दो क्वेश्चन के आंसर के साथ उठना है और रात को सोना है तो इन दो क्वेश्चंस के आंसर के साथ सोना है। तो क्या आप तैयार हैं उन क्वेश्चंस को सुनने के लिए? क्या आप अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए तैयार हैं? तो इस वीडियो को अंत तक देखें। और मेरा पहला क्वेश्चन, मेरा पहला क्वेश्चन ये है कि हम अपनी जिंदगी में क्या बनना चाहते हैं? आप कहेंगे मैं इंजीनियर बनना चाहता हूं, डॉक्टर बनना चाहता हूं, मैं सीए बनना चाहता हूं, मैं फिल्म स्टार बनना चाहता हूं, मैं क्रिकेट खिलाड़ी एक बनना चाहता हूं, मैं वो सब करना चाहता हूं जो दूसरे मुझे चाहते हैं। मैं आपसे यह पूछ रहा हूं, शायद आपने क्वेश्चन मेरा गलत सुना। मैं तो आपसे पूछ रहा हूं कि आप क्या बनना चाहते हैं, मैं क्या बनना चाहता हूं, हम सब अपनी लाइफ में क्या बनना चाहते हैं, हम सब अपनी लाइफ में अपने आप को कहां पर देखना चाहते हैं। लेकिन लोग जैसा बनाना चाहते हैं वो नहीं, मैं अपने दिल से क्या बनना चाहता हूं, आप अपने दिल से क्या बनना चाहते हैं। आप जो भी अपने दिल से बनना चाहते हैं, क्या आपको पता है कि आप क्या बनना चाहते हैं? तो पहले इसके उत्तर को खोजिए कि आप चाहते क्या हैं। आप वो तो नहीं चाहते हैं जो इस पूरी दुनिया में लोग चाह रहे हैं। आप वो तो नहीं चाहते हैं कि जो लोग आपसे करवाना चाहते हैं। यदि आप वो चाह रहे हैं कि जो लोग आपसे करवाना चाहते हैं, आप वो बनना चाहते हैं जो लोग आपको बनाना चाहते हैं, तो शायद आप और मैं दोनों ही गलत ट्रैक पर हैं। और सही ट्रैक पर आने के लिए, अपने ज़िंदगी में कुछ बड़ा करने के लिए हमें ये खोजना पड़ेगा कि वास्तव में मैं अपने दिल से क्या बनना चाहता हूं, वास्तव में अपने मैं अपनी लाइफ को कहां पर पहुंचाना चाहता हूं।
एक, क्वेश्चन नंबर एक। लेकिन यदि इस क्वेश्चन का उत्तर आपने सही नहीं दिया तो दूसरे क्वेश्चन को पूछना शायद बेमानी होगी। और दूसरा क्वेश्चन इसलिए पूछना बेमानी होगी क्योंकि पहले आप यह तो जानें कि मैं और आप, हम सब अपनी लाइफ में क्या बनना चाहते हैं। लेकिन दूसरा क्वेश्चन मैं आपसे पूछूँगा ज़रूर, क्योंकि ये सारे के सारे क्वेश्चन जो मैं आपको आज बताने वाला हूँ, सारे का मतलब दो, केवल दो क्वेश्चन आपको और मुझे डेली अपने आप से पूछना है। और मेरा दूसरा क्वेश्चन यह है कि जो आप बनना चाहते हैं, जो मैं बनना चाहता हूँ, हम सब लोग उसके लिए क्या कर रहे हैं? आपको यह तो पता होगा कि इस दुनिया में कोई भी चीज़ फ्री में नहीं मिलती। हर चीज़ को पाने के लिए कुछ ना कुछ कीमत देनी होती है। क्या हम उस कीमत को देने के लिए तैयार हैं? क्या वो हम सारी चीज़ों को करने के लिए तैयार हैं जो उस चीज़ को पाने के लिए करनी होती है? और करनी होती है वो आप करेंगे या नहीं करेंगे उसकी बात नहीं हो रही है। अभी इस समय क्या आप वो चीज़ें कर रहे हैं? क्या आप अपने पूरी 24 घंटे में एक या दो घंटे, मैं तो कम से कम कह रहा हूं, क्या कम से कम एक या दो घंटे आप अपने उस काम को दे रहे हैं जो आप बनना चाहते हैं? यदि इन दोनों में आपका उत्तर हाँ है कि हाँ मैं जानता हूं कि मैं क्या करना चाहता हूं और मैं वो जानता हूं जो मैं दिल से करना चाहता हूं और मैं वो भी कर रहा हूं जो मुझे इसके लिए करना है, तो आप बिल्कुल सही ट्रैक पर हैं और आप बिल्कुल सही जा रहे हैं। रोज सुबह जब हम बिस्तर से उठें तो अपने सपनों के साथ उठें, और सपनों के साथ केवल उठना नहीं है, उन सपनों के लिए एक्शंस लेने, बड़े सपने देखने और उन सपनों को पूरा करने के लिए अपने आप को काम पर लगाना है, अपने शरीर को काम पर लगाना है, अपने मन को काम पर लगाना है। और मैं विश्वास से कहता हूं कि यदि बड़े सपने देख लिए, एक्शंस ले लिए, वो एक्शंस छोटे भी हो सकते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि किसी भी बड़े सपने को पूरा करने के लिए बहुत बड़े एक्शंस लेने होते हैं। नहीं, छोटे-छोटे एक्शंस लेने होते हैं, लेकिन उन छोटे-छोटे एक्शंस में निरंतरता होनी चाहिए। आपको दौड़ना नहीं है, शायद आप दौड़ते दौड़ते थक जाएँगे। आप चल सकते हैं क्या? आपको चलना है, आपको छोटे-छोटे स्टेप्स उठाने हैं, आपको छोटे-छोटे एक्शंस लेने हैं। बस ये काम रोज करिए। मैं आपको विश्वास से कहता हूं कि केवल इतना करने से, दो क्वेश्चन करने से, एक, आप और मैं क्या बनना चाहते हैं, और दूसरा, जो बनना चाहते हैं उसके लिए हम क्या कर रहे हैं। रोज क्वेश्चन करके तो देखिए, हमारी सबकी ज़िंदगी बदल जाएगी। और यदि हमारी ज़िंदगी बदल गई तो हमारा ये पूरा भारत, जिसको हम बदलना चाहते हैं, जिसको हम डेवलप करना चाहते हैं, जिसको हम पूरे विश्व में पहला स्थान दिलाना चाहते हैं, वो भारत हम बना पाएंगे। मेरे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आपसे अंत में गुजारिश है, आपको इस वीडियो को युवाओं तक शेयर करना है। युवा वो जो उम्र से नहीं है, युवा वो जो अपने दिल से युवा है, चाहे वो 90 साल का ही युवा क्यों ना हो। आप इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।